Hey guys, I'm Arvind and I'm a certified fitness and personal trainer. Guys, आज की वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब और बेल आइकन का बटन दिखाई देगा। इन दोनों बटन को प्रेस कर दीजिए सो that in future जो भी मैं नई वीडियोस फ्यूचर में अपलोड करूँ सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए एंड आप लोग बिना मिस करे देख पाएंगे मेरी आने वाली सभी नई वीडियोस। एंड गाइज ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। गाइज आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि Green Coffee Beans किस तरीके से weight loss and fat loss में हेल्प करती है। Green Coffee Beans वो कॉफ़ी बीन्स होती है जो कि रोस्टेड नहीं होती है एंड इनमें क्लोरोजेनिक एसिड का अमाउंट काफ़ी हाई होता है। रोस्टेड कॉफ़ी बीन्स में क्लोरोजेनिक एसिड का अमाउंट काफ़ी लेस होता है। क्लोरोजेनिक एसिड के अगर Health Benefits की बात की जाए तो क्लोरोजेनिक एसिड एक नेचुरल एपेटाइट सप्रेसेंट है। इसके कारण हमें भूख कम लगती है एंड हम कम कैलोरीज कंज्यूम करते हैं। हम पूरे दिन में कम खाना खाते हैं जिससे वेट लॉस होता है। Weight loss and fat loss के लिए ज़रूरी है कि आपका मेटाबॉलिज्म हाई रहे। क्लोरोजेनिक एसिड से आपका मेटाबॉलिज्म बूस्ट होता है, आपकी बॉडी ज़्यादा कैलोरीज बर्न करती है। ये लीवर से ग्लूकोज के रिलीज को भी कम करता है। जब बॉडी में ग्लूकोज का लेवल कम होता है तो बॉडी स्टोर्ड फैट को यूज करती है एनर्जी के रूप में एंड इस कारण से दिन पे दिन आपकी बॉडी से फैट भी कम होता चला जाता है। क्लोरोजेनिक एसिड से ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होता है, हाई ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है, ट्राइग्लिसराइड एंड कोलेस्ट्रॉल का लेवल भी कम होता है। ये सभी रिस्क फैक्टर जुड़े हुए हैं ओबेसिटी से। Green Coffee एक अच्छा नेचुरल डिटॉक्सिफाइड ड्रिंक है। ये लीवर को साफ रखता है एंड टॉक्सिन्स को भी बॉडी से बाहर निकालता है एंड इसके कारण हम पूरा दिन एनर्जेटिक भी फील करते हैं। सो गाइस, अब हम बात करते हैं कि आप Green Coffee को कैसे बनाएं जिससे कि आपका मैक्सिमम वेट लॉस हो और फैट लॉस हो। Green Coffee Beans काफ़ी सख्त होते हैं तो सबसे पहले आप इन्हें मिक्सर में डालें एंड अच्छे से पीस ले। आप इनको बिल्कुल पाउडर फॉर्म में बना ले। जब ये पाउडर फॉर्म में हो जाए तो आप एक कप गर्म पानी लें, उसमें 15 ग्राम या फिर 1 teaspoon green coffee beans powder को ऐड करें एंड अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के 2 से 3 मिनट के लिए रख दे एंड आप इसे फिर पिए। आप दिन में 3 बार इस ड्रिंक को खाना खाने से आधा घंटा पहले पिए, यानी ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर से आधा घंटा पहले आप इस ड्रिंक को हर रोज़ पिए। वैसे तो Green Coffee काफ़ी सेफ है, पर ओवरडोज की कंडीशन में कुछ साइड इफेक्ट्स बॉडी में देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि insomnia, nausea, nervousness, restlessness, diarrhoea, stomach upset, vomiting, increasing heart rate and breathing rate. Pregnant, breastfeeding mothers and जिन भी लोगों को मेडिकल कंडीशन है वो लोग Green Coffee को यूज़ ना करें। हमेशा ऑर्गेनिक Green Coffee को ही खरीदे। बेस्ट ऑर्गेनिक Green Coffee का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप ऑर्गेनिक Green Coffee को खरीद सकते हैं।
सो गाइस, ये था मेरा वीडियो जिसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया कि Green Coffee किस तरीके से weight loss and fat loss में आपकी हेल्प करेगी। गाइस, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। इस वीडियो को आप शेयर कर सकते हो अपने WhatsApp, Facebook and Twitter account पे। यदि आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स के जरिए वो भी आप मुझसे पूछ सकते हो। साथ ही गाइस, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी और भी बहुत सारी वीडियोस की लिंक मिल जाएगी जहाँ पे मैंने डिफरेंट डिफरेंट वेज में बताया हुआ है कि आप किस तरीके से weight loss and fat loss कर सकते हो, तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हो। So thank you guys, bye bye, take care.